Everyone, welcome to my channel दोस्तों। दोस्तों, आज मैं बहुत ही आसान सी सरल सी रेसिपी लेकर आई हूँ। भजियों की जो रायता होता है वो रेसिपी लेकर आई हूँ। बहुत ही टेस्टी लगता है, किसी भी सीज़न में आप इसे ट्राई कर सकते हैं। इसे बनाने के लिए हमें, मैंने घर का ताज़ा बना दही लिया है और बेसन ले लिया है दोस्तों, और ये नमक, मिर्च, हल्दी, ये सारे मसाले मैं इसमें डालूंगी। पहले मैं पकौड़ियाँ बना लूँगी और फिर उसके बाद मैं दही को फ्राई करूँगी। तो एक बर्तन ले लेते हैं। इस बर्तन में मैं बेसन पलट लेती हूँ और थोड़ा सा पानी डालकर, सभी मसाले डालकर एक अच्छा सा बैटर बना लेती हूँ। मैं थोड़ी सी अजवाइन भी ऐड करूँगी दोस्तों, क्योंकि बेसन पचाने में सहायता करती है। और अभी बैटर जो है थोड़ा गाढ़ा है, मैं थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसे और पतला करूँगी ताकि भजिए जो है बहुत जल्दी बूंदी की तरह बन जाएं। छोटे छोटे भजिए बनाने हैं हमें, क्योंकि वो दही में फूल जाते हैं। कढ़ाई में तेल गरम कर लेते हैं। तेल में जल्दी जल्दी झटपट हम जो है किसी भी शेप के फटाफट डालते जाएंगे भजिए और उन्हें तलकर बाहर निकाल लेंगे। बूंदी का रायता भी फेमस है दोस्तों, इस तरह से बूंदी का रायता भी बनाया जाता है, लेकिन भजियों के रायता भी अच्छा टेस्टी लगता है। अब मैं दही को फेंट लेती हूँ अच्छी तरह से और इसमें थोड़ा सा चीनी और नमक मिला दूंगी। चीनी आप अपने पसंद के अनुसार डालिए, आपका मन ना हो तो आप ना नहीं भी डाल सकते हैं। मैं लाल मिर्च पाउडर डाल रही हूँ इसमें और तड़का तैयार कर रही हूँ। रिफाइंड में मैं तड़का तैयार कर रही हूँ। कई लोग सरसों के तेल का तड़का लगाते हैं दोस्तों। राई, मिर्च और मीठी नीम की पत्ती यानी कर, करी पत्ता से मैं इसमें तड़का लगा दूंगी और फिर उसके बाद मैं जो है इसमें भजियों को डुबो दूंगी। आप चाहें तो दही को थोड़ा और पतला कर सकते हैं, लेकिन मेरे घर के लोगों को गाढ़ा पसंद है, इसलिए मैं गाढ़ा बना रही हूँ। और बस हमें इसमें गरम-गरम भजिए डाल देने हैं। सभी पकौड़ियाँ अच्छी तरह से डिप हो जाएं इसमें और करीब करीब पाँच से दस मिनट बाद ये बनकर एकदम रेडी हो जाएगा दोस्तों। खाने में ये बहुत ही टेस्टी लगता है। एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा दोस्तों। Take care, tata, bye bye.